जहें दोस्तों स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में और एक ने टोपीक के साथ मैं हूँ टप्रदेव। मैं हूँ राजेश स्वागत करते है हमारी टुक्षर राजेश दोस्तों वीडियो देख लेते हाशा करने कि पसंद आएगा पसंद आए तो लाइक और से जनु से कर दीजिएगा और पहली बार आएगा पर पहली बार आपका ने शब्स्राइब कर दीजिएगा पाकिस्तानी मीडिया और वहां के लोगों का रियक्शन होता है लेकिन उसे पहले से बीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अच्छी इंडिया की बात हो रही थी के इंडिया ने अभी जिम्भावे का टूर अनाउंस किया और अपने तमाम बड़े प्लेयर्स को रहस देजिए उनोंने यही बात कर दो को एसराज नहीं है रोजशर्मा भी बैट गए बैट गए बाट गए बुम्रा भी बैट गए अच्छी ने नहीं सुने वही यह नाम अवर भी बोलो आप यह पहले बोलना चाहरा है मैं बस यही जैसे मैं ने पहले बोला नहीं प्रिश्ची कर गए इतनी स्ट्रॉंग की विए इसलिए उन्होंने अपना बेंट इतना स्ट्रॉंग किया है इवन एक टीम के बाद वह थ जिनियर प्लेयर को फुली क्रेड़िट देता हूं, वो अपने साथ जुनियर प्लेयरों को भी साथ लेकर चल रहे हैं, कि अगर कल को हम लोग क्रिकेट छोड़ें, तो इंडिया पे कोई फेक्ट ना पड़े, मैं आपको अनसली बात बता रहा हूं, कि मैं दोनी के साथ बैठा हूआ था, उसके साथ बैठके डिनर कर रह था, राइना होता था, मैं होता था, मली को होता था, यजुराच सिंग होता था, तो जब ये मैंने से पूच्छता था था ना, कि यार, जब आप लोग छोड़ोगे क्रिकेट, तो आप क्या करोगे? उस वकत 2013 में हम इंडिया का टूर हमने किया था, हम वो जीत किया थे, तो विराट पर बड़ा इसी तरह का टॉफ टाफ टाइम चल रहा था, तो मैनेजर आया दोनी के कमरे में, कि यार विराट को आखरी वंडे मत खिला हो, तो मैंने बड़ा परेशान ह तो मैंने दोनी भाई की शकल देखी, तो उन्होंने का यार ठीक है, मैंने छे महीने से मैं भी नहीं घर गया, कप्तानी राइना कर लेगा, दो टिकेट करवा और मैं और विराट चले जाते हैं वापिस, आप बलीव करें, मैं शकल देखता रहागा, हम लोग दिनर कर रहे तो मैंने भी आप खिलाओ जो करना है, तो मैंने उनसे बोला कि मही भी आपने यह जवाब दी है, तो उन्होंने बोला कि विराट बेस्ट प्लेयर चल रहा है, अगर तीन-चार मैच़ों पर टफ टाइम आया है, तो हम इसको क्यूं पीछे छोड़ें, इसकी जगा कोई आने वाले टाइम में ये इंडियन टीम का कप्तान होगा और उसने कप्तानी की, आप उसके 2013 के बाद उसने पलट के नहीं देखा, बीच में एक पैच आया, फिर भी इंडियन क्रिकेट बोर्ड उसको साथ लेके चला, एक टूवर खिलाया, नहीं परफॉर्म हुआ, उसको रेस्ट करवाया एक टूवर, दूसरा टूवर खिलाया, नहीं परफॉर्म हुआ उस तरह आगा, उसको रेस्ट दिया एक टूवर, तो इस तरह प्लेयर ड्वैलप किये जाते हैं, इस तरह वो प्लेयर लेके चलते हैं, आउट ओफ फॉर्म भी वहां कोई बोलता नहीं था कि या दोनी ने पना टोला बनाया हुए यहां पर यह होता है अब जिस तरह आप बात करें ना ठीक है उन्होंने वह बना रहे हैं यहां कोई कुछ करना भी चाता है ना ताविश भई को चैमेन बिसेकली ज़्यादा कुछ पूछता है जो आसपास वाले लोग हैं ना वो किसी और को चैमेन के पास जाने ही नहीं देते उन से मिलने ही नहीं देते ताके वो जो 6-8 लोग वहाँ पर भी है और वो सारे आपस में एक ही बियान पर रहते हैं तो वो जब जाहरी बात है जिन लोगों में चेमिन जाते हैं वो 6-8 जिन से भी बात करता है वो एक ही बात करते हैं तो उन्हें लगता है कि हाँ भई यही चीज ठीक होगी आस यह आप पिछले चैरमेंज के साथ भी देखें ऐसा ही होता है चैर्मेंज चले जाते हैं लेकिन वह लोग वही पे रहते हैं तो ये उनको भी पता होता है, समझधार लोग हैं, चेर्मेंज भी तो उन्हें अब थोड़ी सी अपनी जो जो धायरा है, वो खोलना है, क्योंकि इस टाइम पर क्रिकेट पाकिस्तान की उस डगर पर खड़ी है, कि अगर अभी भी उन्हें अपना धायरा बियांड ना किया, खोला नहीं और उन्हीं 6-8 लोगों के अंदर रहे, जो के चाते हैं कि वो और किसी से मिले ही ना, तो पाकिस्तान कीम बहुत रिवर्स गेड लगेगा, मुझे ऐसा लगता है, अगर चेर्मेन इतने भी चेर्मेन हैं और उनको 6-7 लोग मिनिफिलेट कर सकते हैं, तो चेर्मेन शुड़ बी स्मार्टर देन डाट, अगर आपको आपको यह लगता है, चेर्मेन को लोग बेखुब बनाते हैं, मिल मिला के, यह उनको फीट करते हैं, तो फिर उनको चेर्मेनी डिजर्ब नी करते हैं, जब भी आप जो किसी अंदर के बन्दे से यह बात पूछेंगे, तो वो आपको सेम ही बात करेगा कि ऐसा ही होता है, तो स्टार्ट होगी, इंडियन क्रिकेट बोर्ट की तरफ से जो है, तीन तगड़े प्लेयर चाहिएं, और वो तगड़े प्लेयर कौन होंगे, कौन आएगा उनकी जगा दोस्तों, वो तो बात में पता चलेगा, लेकिन इस टाइम हिंडुस्तान की टीम में तीन नाम जो है, जिसमें साही सुदरशन है, जितेश शर्मा है, और हर्शित र रुतराज गेकवार्ड है, अबिशिक शर्मा है, और मैं अबिशिक शर्मा को देखना भी चाहता था, कि अबिशिक शर्मा खेले, तो ये बड़ा अच्छा मोका है, अबिशिक शर्मा को खेलने का और हमें देखने का, और साथ में भाई साही सुदरशन जैसे हमने आपको बताया कुजराट टाइटन से खिलते हैं वो तो साई सुदरशन का नाम भी एड़ हुआ है रिंको सिंग है इसमें आपको पहले से पता है रियान पराग है इस स्कौार्ड में जितेश शर्मा है दुरू जो है जुरेल है वाशिंटन्ग सुन्दर है रवी बिशनुई है अव सारे लोग इस तीन बंदे जो एड़ हुए हैं इसमें जितेश शर्मा को लेकर कुछ जो है बाते सोशल मीडिया पर हिंदोसान के क्रिकेट फैंस की तरफ से हो रही है कुछ मीम्स भी बने हैं कि जितेश शर्मा बी लाइक मैंने क्या किया कि भाई मुझे भी एड़ कर दिय सकौार्ड मैं देखो यार यह मैं नहीं बोल रहा हंदोसान के बहुत सारे लोग बहुत 사re ट्वीट्स बहुत सारे मैंने जो है वेब साइट पर पढ़ा है जिन्नों ने जिदेश शर्मा के लिए लेका है एन्यवे दोस्तों ये बड़ा अच्छा मुका है ये सिरीज भी ज चाल बात करें कोहां हैं आई पर इंटरनेशनल लेविल पर इंटर्नेशनल सिरीज जो प्लेइद हैं में देखना चाहँ है निया करें अबेशिक शर्मा और मुझे यह पका यकीन ता क्या आइप आई पीएल चल रहा था कि आबेशिक शर्मा जो है T20 World Cup में जरूर आएंगे लेकिन मेरे क्याल से कि अबेशिक शर्मा की जगा जो है वो शिवम डुबे आ गये थे तो यहां पे अबेशिक शर्मा का नाम आया है तो मेरे काल से यह कापी ज़्यादा अच्छा है इनका देखने का कि यह किस तरीके से खेलेंगे इस सिरीज में साही सुदर्शन हमें और आप सब को पता है उसकी परफॉर्मिंस भी आप लोगों ने देखी है तो उसके बारे में ज़्यादा बात करना नहीं बनता राइबा जितेश हर्मा की तो भाई सच बोलो न तो जितेश हर्मा के बारे में उतना एक्स्पिरियंस नहीं है देके मैंने उनको देखा है पंजाब किंग्स में जो है उसके मैचिस बगएर देखे हैं लेकिन अभी मैं कुछ बोल नहीं सकता जब तक यह सिरीज नहीं हो ज का भी है प्लेयर्स को जो है टैस्ट करने का इस सिरीज में और कौंसा प्लेयर किस टाइप का पर्फॉर्मिंस करेगा यह तो पिर सिरीज में ही पता चलेगा बेशक इसमें कोई शक नहीं है के जियरके तो बिलकुलék ही कतम है तो जिंबाबे ने कई बार पाकिस्तान जिसे कि आधेश को शिकस्त दी यह फिर कुछ लोग बोलेंगे के बाई पाकिस्तान का नाम कहांसे आगे यह क्या ही करें बाई जिस गली में हम मुड रहे हुई है उही पे पाकिस्तान हारा हुई झो भाई जिम्भाबे का जो है टुका हुआ पाकिस्तान तो हम इस टीम को जो है जो रहा है क्योंकि भाई उनों एक सो पचास प्लस वालों को दो जा है एनिवे दोस्तों ये सीरीज अभी बहुत सारी सीरीज आने वाली है बंगलाडेश वर्सिस अफगानिसान का मेरे क्याल से अफगानिसान के टीम में भी बहुत सारे चेंजिस होने वाले है रहमत शाह जो बाची तो रही है कन्फरम नहीं हुआ है यह बाची तो रही है और खुद उन्होंने एक इंटर्यू में भी कहा है कि मैं T20 भी अच्छा खेल लेता हूं बस मेरे को थोड़ा सा और प्रेक्टिस करने की जरूरत है जो वन डे कप ले रहे हैं तो फिर अभी नेपाल जो है वो काबूल आएगी वहां पर भी एक सिरीज है उसके बाद उमान के साथ है हिंदुस्तान का जो है तो बैया वो लोग जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप कथब होने के बाद मायूस बिटे हैं तो गबराई है मत देखें थोड़ा सा रेस्ट भी लिया करें वर्ड कप में बहुत हुआ ऊपके फर जहीत हैं हमसार spécial सिखना कवे देखें काम और आप लोग छिलगा सन लाज अब Pharisee कुघा कि आप दोस्तों जो है तो सिब्दोस्तों निवाही यहां तक देस्थ 한다 के लिए अपसे मफ्त कर आउत करेंगे आप से भी निगे मिलें लित अदिल दर्गाइद अर्यव मेरे